हे गाइस welcome back. तो आज मैं आप लोग के साथ शेयर करूंगी होम डेकोर के कुछ आइटम्स जो मैंने Meesho से मंगाए हैं और बहुत ही सस्ते और बहुत ही अच्छे मिले हैं ये। जैसे कि आपको पता ही है diwali आ रही है तो diwali के पर्पज़ से ही मैंने यह मंगाया है और मेरा नया घर बना है तो उसमें मैंने ये वहाँ लगाने के लिए मंगाया है। तो बहुत अच्छे अच्छे आइटम्स हैं जो कि मैंने और भी ऑर्डर किए हैं जो आने वाले हैं। तो मेरे साथ बने रहिए वीडियोज़ में और मुझे ज़्यादा से ज़्यादा फॉलो कर लीजिए, जिससे कि आपको भी अगर कोई आइटम पसंद आता है तो आप भी परचेज़ कर सकते हैं। क्योंकि ये जो home decor के आइटम्स होते हैं ये बहुत ही antique पीस होते हैं, बहुत प्यारे लगते हैं जब भी हम इसको घर में लगाते हैं और बहुत सस्ते मिल जा बहुत सस्ते मिल जाते हैं और देखने में भी बहुत प्यारे लगते हैं। तो यहाँ पर मैंने ये गणेश जी का जो हेड स्टैचू है ये मंगाया है वॉल हैंगिंग में। तो इसकी क्वालिटी तो बहुत अच्छी आई है और देखने में ये काफ़ी अच्छे लग रहे हैं और बहुत ज़्यादा बड़े भी नहीं हैं, बहुत ज़्यादा छोटे भी नहीं हैं और ये बहुत ही हैवी हैं, मतलब हैवी इसमें मेटल यूज़ किया गया है जो कि मुझे ब्रास का लग रहा है। बाकी इसको लगाने के बाद पता चलेगा कि इसका कलर जाता है कि नहीं जाता है। बाकी देखने में ये एकदम पीतल के ब्रास के लग रहे हैं, बहुत प्यारे लग रहे हैं। नेक्स्ट मैंने यहाँ पर ये मंगाए हैं, तोरण मंगाए हैं वॉल हैंगिंग, जो कि हम अपने गेट पे लगाते हैं, मेन गेट पे। तो वहाँ पर ये बहुत ही प्यारा सा लुक देते हैं। तो ये मैंने तीन मंगाए हैं, कॉम्बो में मुझे मिले हैं, जो कि मुझे बहुत अच्छे लगे थे। और जब मैं इनकी अनबॉक्सिंग कर रही थी, मतलब ये जो पैकेजिंग है ना, ये इतनी ज़्यादा मतलब अच्छी पैकेजिंग में आए थे ये सारी चीज़ें, क्योंकि जो भी ये आइटम होते हैं ना home decor वाले या कोई भी डेकोरेशन के आइटम होते हैं, तो एक अच्छी पैकेजिंग में ही आना ज़रूरी होता है, क्योंकि अगर पैकेजिंग अच्छी नहीं होगी तो ऐसा लगता है कि सामान टूटा फूटा मिला होगा। तो पैकेजिंग इनकी बहुत अच्छी आई थी, जिसको खोलने में मुझे काफ़ी टाइम लग गया। एंड यहाँ पर देखिए ये तीन कॉम्बो का एक सेट है जो कि तीन तोरण हैं और ये बहुत ही ज़्यादा अच्छी क्वालिटी में आए हैं। बट मुझे एक डाउट है, हो सकता है बाद में इनका कलर चला जाए, लेकिन क्वालिटी वाइज अगर बात करें तो बहुत प्यारे हैं और किसी भी तरह का कोई भी कोई भी तोरण डैमेज नहीं है, सब एकदम फर्स्ट क्लास बढ़िया क्वालिटी में मिले हैं। आप देख सकते हैं इनकी जो शाइन है वो बहुत प्यारी लगी मुझे। और यहाँ पर फर्स्ट था ये गणपति वाला, जो कि मुझे बहुत प्यारा लगा। और इनके जो प्राइस हैं वो मैं आपको बता दूंगी अभी एंड में, तो मेरे साथ बने रहिए वीडियो में, वीडियो पूरा देखिएगा। और अगर आपको भी पसंद आते हैं ये चीज़ें तो आप ले सकते हैं, मैंने इसका कोड मेंशन कर दिया है। और वाकई में इनकी क्वालिटी बहुत प्यारी आई है और इतने सस्ते में ये चीज़ें मिल जा रही हैं। मतलब अगर आप लोकल मार्केट से भी ख़रीदोगे तो भी आपको मेरे ख्याल से इससे कम में या फिर मुझे नहीं लगता कि मिलेगा। तो यहाँ पर ये फर्स्ट था जो कि बहुत प्यारा लग रहा था देखने में। यहाँ पर ये टैसल लगे हुए थे इसके नीचे और पूरा ये गणपति के छोटे-छोटे पीसेस लगे हुए थे जो कि काफ़ी अच्छे लग रहे थे। नेक्स्ट यहाँ पर ये था, तो ये स्वास्तिक का चिन्ह इसमें लगा हुआ था जो कि, और ये पूरा तीनों के तीनों प्लास्टिक के ही हैं मतलब, लेकिन बहुत ज़्यादा हैवी हैं ये, काफ़ी अच्छे लग रहे हैं। ऐसे नहीं है कि एकदम हल्के हों, काफ़ी हैवी भी हैं। लटकाने के बाद जो मेन गेट पे अगर हम इसको लटकाएंगे तो काफ़ी प्यारा लगेगा। तो इसमें सब में ये टैसल नीचे जो है वो सेम लगे हुए हैं, लेकिन जो इनकी जो स्ट्रक्चर है, जो बनावट है, वो तीनों की अलग अलग है। जैसे कि फ़र्स्ट वाले में गणपति थे और इसमें ये स्वास्तिक का चिन्ह बना हुआ है जो बहुत प्यारा लग रहा है देखने में। और इसकी भी क्वालिटी एकदम अच्छी है और बिल्कुल भी किसी भी तरह का कोई भी स्वास्तिक का जो चिन्ह है वो डैमेज नहीं है। तो सारे के सारे अच्छे आए हैं और तीनों का कलर सेम है, येलो कलर में ही है ये और बहुत अच्छी शाइनिंग है इनके ऊपर, तो बहुत प्यारे लगे मुझे ये। और आप लोग कमेंट्स में बताइएगा कि आपको इन तीनों में से सबसे अच्छा कौन सा लगा और जो गणपति वाला हेड स्टैचू था वो भी आपको कैसा लगा, वो आप ज़रूर मुझे कमेंट्स में बताइएगा। और इसी तरह के बहुत सारे मैंने home decor के आइटम्स और भी मैंने ऑर्डर किए हुए हैं जो कि आने वाले हैं। इनके साथ में एक ये हुक का, ये जो हुक होते हैं ना, ये भी मिला था, दो पीस एक्स्ट्रा मिले थे ताकि अगर हम हमारा जो हुक वगैरह इसका जो ख़राब हो जाता है तो उसको हम दोबारा से लगा सकते हैं। थर्ड वाला ये था जो कि थर्ड में आप बहुत प्यारा है, ये मुझे सबसे प्यारा मुझे ये थर्ड वाला लगा क्योंकि ये काफ़ी हैवी था और देखने में भी बहुत प्यारा लग रहा था और लगाने के बाद काफ़ी अच्छा लगेगा। तो अभी मेरी गृह प्रवेश की पूजा होगी घर में, तो मैं सोच रही हूँ दीपावली पे तभी इसको लगाऊंगी और फिर लगाने के बाद भी मैं आपको इसका एक डेमो दूंगी, एक फ़ोटो दिखाऊंगी आपको वीडियो बना के। तो I hope आपको ही पसंद आएगा। और बीच बीच में आप देख सकते हैं इसमें जो वीड्स लगी हुई है ना, वो बहुत ज़्यादा शाइन कर रही है और जिससे कि इस, इसका लुक और ज़्यादा प्यारा आ रहा है। तो ग्रीन और रेड में ही ये वीड्स लगी हुई हैं जो बहुत प्यारी सी हैं और शाइनिंग काफ़ी है इनमें। तो लगाने के बाद देखते हैं कैसा इसका लुक आएगा, कैसे ये लगेंगी। बाकी इन सब के जो प्राइस है, ये जो तीन तोरण है इनके जो प्राइस है वो फोर हंड्रेड रुपीज़ है और जो गणपति के प्राइस हैं वो वन फिफ्टी रुपीज़ है। तो आप लोग अगर चाहें तो ले सकते हैं, मैंने सबके कोड मेंशन कर दिए हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा फॉलो कर लीजिए, तो जिससे कि आने वाली जितनी भी रील्स है वो आपको आसानी से मिल जाएँ। तो फॉलो कर लीजिए। Bye bye.